दोस्तों, आज के इस वीडियो में इस fyp money के डेबिट कार्ड के अनबॉक्सिंग आप लोगों को दिखाऊंगा। साथ ही साथ इस fyp money के डेबिट कार्ड के जितने भी फीचर्स हैं, कंट्रोल्स हैं, वो सब आपको एप्लीकेशन के अंदर ले जाके दिखाऊंगा और साथ ही साथ उनके बारे में आपको बताऊंगा भी कि कैसे आप उन फीचर्स को यूज कर सकते हो, इसमें पैसे ऐड कैसे कर सकते हो, इससे पैसे निकाल कैसे सकते हो। तो इस डेबिट कार्ड के बारे में ऑल ओवर सब कुछ कवर करने वाला हूं। वीडियो जरूरी होने वाली है, एंड तक इस वीडियो को देखिएगा। बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। What's up guys, welcome back to the channel. Fyp Money एक नियो बैंक है, इसे स्पेशली बनाया गया है टीनेजर्स के लिए। 11 साल और 11 साल से ऊपर के बच्चे इस नियो बैंक को यूज करके अपनी मनी को मैनेज करना सीख सकते हैं। जितने भी ट्रांजैक्शंस होते हैं, ऑनलाइन हो, एटीएम विड्रॉल्स हो या पीओएस मशीन में स्वाइप करना हो कार्ड को, ये सारे फीचर्स वो अर्ली एज में सीख सकते हैं। इस मोटिव के साथ इस नियो बैंक को बनाया गया कि टीनेज में बच्चे कॉन्सेप्ट सीख पाएं अपनी मनी को मैनेज करने का। इस fyp money के ऊपर ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूं, पार्ट वन, ये पार्ट टू है। डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा, वो पार्ट वन था और ये पार्ट टू है। पार्ट वन में मैंने बताया है fyp money का अकाउंट आप स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे कैसे, fyp money का अकाउंट का ओवरव्यू, fyp money के अकाउंट के फीचर्स, रिवॉर्ड्स, कैशबैक, ये सब कवर कर चुका हूं पार्ट वन में। वो बहुत जरूरी वीडियो है, डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक है, जरूर जाके देखिए। पार्ट टू में इसके डेबिट कार्ड के बारे में कवर करने वाला हूं। पहले अनबॉक्सिंग देखेंगे डेबिट कार्ड की और उसके बाद इसके फीचर्स और कंट्रोल्स आपको दिखाऊंगा एक एक करके, ठीक है। सबसे पहले अनबॉक्सिंग देखते हैं। इस तरह की पैकिंग में आपको देखने को मिलता है fyp का डेबिट कार्ड। आगे एक कलरफुल एफ बना होता है और जब ये मुझे मिला था तो ये देखिए नीचे से थोड़ा सा खुला हुआ है, इसमें चिपकन कम थी और ऊपर से भी इतना खास कोई चिपका हुआ नहीं था, ऊपर से भी खुला ही हुआ है। तो मैं कंपनी को ये फीडबैक देना चाहूँगा कि आप अपनी पैकिंग थोड़ी सी अच्छी करिए, सील पैक डेबिट कार्ड दीजिए, ये चिपकन इसमें कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। बाकी डब्बा नया था, नीचे fyp की ब्रांडिंग थी, येस बैंक के साथ पार्टनरशिप है उसका लिखा हुआ था और नीचे इनकी साइट लिखी हुई थी W W W dot fyp money dot in. बाकी चार पांच चीज़ें निकली, अभी मैं आपको एक करके हर चीज़ दिखाऊंगा। देखिए डब्बा खाली हो चुका है तो इसे रखते हैं साइड में। अब यहाँ पे अनवील द मैजिक, इसमें तो हमारा डेबिट कार्ड है, बाकी एक्टिवेशन कोड मिलता है व्हाइट पेपर में देखने को। एक teens guide to fyp universe मिलती है आपको, इसमें लिखा होता है व्हाट इज fyp। तो क्वेश्चन यही आता है, कोई भी नई चीज़ आती है तो उसके बारे में सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है कि है क्या वो चीज़, तो वो चीज़ लिखी हुई है। मैसेज फॉर पेरेंट्स, पेरेंट्स के लिए मैसेज दे रखा है और बाकी बहुत चीज़ें इसमें आपको देखने को मिलेंगी, चाहो तो आप पढ़ सकते हो। बाकी सारी नॉलेज इस एप्लीकेशन के बारे में और क्या-क्या इस फीचर्स देखने को मिलते हैं ये सब इसमें लिखा हुआ है। बाकी आपको एक और चीज़ मिल जाती है, यहाँ पे देखिए चेंज लिखा हुआ है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे आप खोलोगे इसको तो इसमें आपको कुछ स्टिकर्स देखने को मिलेंगे। अब स्टिकर्स जो हैं ये fyp की तरफ से आते हैं और ये आप कहीं पर भी इसे हटा के चिपका सकते हैं। बाकी आपको मैसेज भी मिल जाता है कि अगर आपके पास fyp का डेबिट कार्ड आ जाता है और उसके साथ आप एक बढ़िया सी फोटो खींचते हैं और टैग हैश टैग लगाते हैं इंस्टा पे, तो आपको एक्साइटिंग प्राइजेस मिल सकते हैं। हैश टैग लिखा हुआ है, क्या लगाना आपको, फ्लैश विद fyp, तो आपको एक्साइटिंग प्राइजेस आप जीत सकते हैं, ये लिखा हुआ है इसमें। बाकी स्टिकर्स मिल जाते हैं और कुछ खास नहीं है, इसे भी साइड में रख देते हैं। अब नेक्स्ट मैं आपको दिखाता हूँ इसका प्यारा सा आता हुआ डेबिट कार्ड। देखिए ये तो खाली हो चुका बिल्कुल।
आगे बढ़ते हैं और अपना बढ़िया सा debit card unveil the magic इसे रिवील करता हूँ मैं आपको। और जैसे ही इसे खोलते हैं, खूबसूरत सा fyp का वीज़ा ब्रांडिंग के साथ आता हुआ डेबिट कार्ड हमें नज़र आता है। चिप भी दे रखी है तो कॉन्टैक्टलेस पेमेंट्स भी हो सकती हैं, ठीक है। डेबिट कार्ड को निकालते हैं और फिर फ्रंट और बैक से आपको दिखाता हूँ। फ्रंट से ऐप का लोगो मिल जाता है आपको, fyp का वीज़ा की ब्रांडिंग मिल जाती है, ऊपर चिप मिल जाती है। जैसे ही आप फ्लिप करेंगे, बैक में आपको सिर्फ एक्सपायरी डेट नज़र आती है यहाँ पे, बाकी आपका नाम होता है और 16 डिजिट का जो नंबर होता है वो गायब होता है और यहाँ पे कोई भी सीवीवी प्रिंट नहीं होती। तो ये सिक्योरिटी वाइज बहुत ही अच्छा डेबिट कार्ड है। fyp की ब्रांडिंग हुई हुई है, ऊपर येस बैंक की भी ब्रांडिंग हो रखी है। यहीं पे आप देखोगे ध्यान से तो कस्टमर केयर का नंबर भी प्रिंट कर रखा है इन्होंने डेबिट कार्ड के ऊपर। नाम वाम तो आपको देखने को मिलता ही है, कस्टमर केयर का नंबर काफ़ी लोग मुझसे पूछ रहे थे तो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप वीडियो पॉज करके भी देख सकते हो। तो ये कस्टमर केयर का नंबर है, कोई भी आपको प्रॉब्लम आती है, इशू आता है इस डेबिट कार्ड को यूज़ करने में, तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे मैं आपको इस कार्ड के और कुछ चीज़ें दिखाता हूँ। देखिए ये तो पूरा आपने लुक देख लिया है, इसकी ब्लैक फिनिश में आता है, काफ़ी अच्छा है। और इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ मैं तो आसानी से टूटने नहीं वाला, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, प्लास्टिक से बना हुआ है। और यहाँ पे आपको वाइट पेपर में एक्टिवेशन कोड मिलता है, आप एप्लीकेशन के अंदर जाके इसे एक्टिवेट कर सकते हो। उसके लिए की पॉइंट्स दे रखे हैं कैसे एप्लीकेशन को एक्टिवेट करना, अभी करके दिखाऊंगा मैं आपको। तो आपको fyp का एप्लीकेशन खोलना है और एक्टिवेशन कोड दे रखा है, ये डालना है सिर्फ, और आपका fyp का डेबिट कार्ड जो है फिजिकल वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो अभी मैं चलता हूँ आपको मोबाइल स्क्रीन पे लेके और एक्टिवेट करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो इस पेपर को रखते हैं साइड में। ये आ गया मैं मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर। अब यहाँ पे व्यू कार्ड पे क्लिक करूंगा, फिर एक्टिवेट कार्ड पे आएगा, एक्टिवेट कार्ड पे मैं क्लिक कर दूंगा। जैसे एक्टिवेट कार्ड पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे मुझसे वो पिन मांगेगा जो वहाँ पे एक्टिवेशन कोड है एक्टिवेट कार्ड के लिए। तो पिन जो आया है पेपर पे लिखा हुआ वो पिन मैं यहाँ पे डाल दूंगा, एक्टिवेशन कोड है वो। तो कोड जैसे ही मैं डालूंगा नीचे फिर टिक करना पड़ेगा चेकबॉक्स में और एक्टिवेट कार्ड पे क्लिक करूंगा। जैसे एक्टिवेट कार्ड पर क्लिक करूंगा कार्ड एक सेकंड के अंदर अंदर मेरा एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, साथ ही साथ मैं आपको दिखा भी रहा हूँ, कार्ड मेरा रजिस्टर्ड हो चुका है और सक्सेसफुली एक्टिवेट भी हो चुका है, कॉन्ग्रेचुलेशन लिखा हुआ आ चुका है। अब ये बोल रहा है कि सेट कर दीजिए पिन, तो मैं अपना डेबिट कार्ड का पिन सेट कर दूंगा ताकि एटीएम विड्रॉल और पीओएस मशीन में जब स्वाइप करूँ तो इस पिन की ज़रूरत पड़ेगी। इसे मैं बाद में चेंज भी कर सकता हूँ। तो पिन देखिए मैंने सेट कर दिया सक्सेसफुली। अब मैं बाहर आ जाता हूँ। बाहर आके अब ऑप्शन दो आते हैं, ट्रांजैक्शन हिस्ट्री और कार्ड सेटिंग्स। कार्ड सेटिंग्स में आप इंस्टेंट ब्लॉक अनब्लॉक कर सकते हो, सेट कर सकते हो लिमिट मैनेज चैनल से, और यहीं से चेंज भी कर सकते हो पिन। तो ब्लॉक में जाओगे तो वर्चुअल कार्ड, फिजिकल कार्ड दोनों को अलग अलग अनब्लॉक या ब्लॉक कर सकते हो। साथ ही साथ सेटिंग अप लिमिट में जाओगे तो यहाँ पे ई कॉमर्स मतलब ऑनलाइन के लिए अलग लिमिट सेट कर सकते हो, एटीएम के लिए अलग सेट कर सकते हो। एटीएम विड्रॉल्स जितने भी करने हैं उसके हिसाब से लिमिट सेट कर दो कि पर ट्रांजैक्शन इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, और ऑफलाइन स्टोर के लिए अलग लिमिट सेट कर सकते हो। इन तीनों चीज़ों को अलग अलग सेट करके नीचे सेट का बटन दबा देना और वो सेट हो जाएगी आपकी। जैसे ही आप बाहर आएंगे, बैक आएंगे तो मैनेज चैनल्स का ऑप्शन भी मिल जाता है यहाँ से, ई कॉमर्स, ऑफलाइन स्टोर, ATM.
तो इन तीनों को इनेबल डिसेबल कर सकते हो। अगर ऑफ कर दिया इन्हें तो आप वो फीचर यूज़ नहीं कर पाओगे फिर। तो ध्यान रखना मैनेज चैनल्स पे ये तीनों इनेबल होने चाहिए अगर आपको ये फीचर यूज़ करने हैं तो। तो यहाँ से इनेबल हो रखे हैं सारे के सारे। बैक आते हैं। अब आपको होम स्क्रीन पे एक और बढ़िया फीचर दिखाता हूँ। यहाँ पे पर्सनलाइज your cashback offers. आपको जिस कैटेगरी में अपने कैशबैक ऑफर्स चाहिए, तो आप चाहते हैं मुझे कैशबैक मिले इन कैटेगरीज में, तो वो कैटेगरीज आप सेलेक्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। अब मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ ओटीटी सब्सक्रिप्शन, रिचार्ज का, और तीसरी कैटेगरी बुक्स एंड स्टेशनरी, ये मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये सेट करके आप सेव कर सकते हो। अब कुछ ज़रूरी बातें इस fyp अकाउंट के बारे में आपको बताने वाला हूँ। एंड तक इस वीडियो को देखना बहुत ज़रूरी होने वाला है। तो इस डेबिट कार्ड को जब मैंने ऑर्डर किया था तब लगे थे सेवेंटी थ्री रुपीज़। वहां पे प्राइस दिख रहा था थ्री नाइनटी नाइन का है ये, मगर आपका ऑफर चल रहा है तो सेवेंटी थ्री रुपीज़ में मिल रहा है। तो सेवेंटी थ्री रुपीज़ मैंने fyp में ऐड कर रखे थे ऑलरेडी पैसे, वहां से डिडक्ट हो गए, सेवेंटी थ्री रुपीज़ कटे और उसके बाद ये ऑर्डर हो गया। तीन दिन के अंदर अंदर ये मेरे घर पे आ गया। डिलीवरी कोरियर सर्विस थी जिसके थ्रू ये आया था। स्क्रीन पे आपको उसका नाम दिख रहा है, तो मैंने कोरियर सर्विस बता दिया आपको, और कितने रुपए लगे, सेवेंटी थ्री रुपीज़ लगे, ये भी बता दिया। फीचर्स आपको ऑलरेडी दिखाई दिए। अब जरूरी बातें क्या है इस अकाउंट के बारे में। fyp एप्लीकेशन के अंदर जब आप जाएंगे और पूरा देखेंगे उसे, तो वहां पे कहीं पर भी आपको अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड देखने को नहीं मिलेगा। यहां पे जो भी आप खर्चे कर पाओगे वो डेबिट कार्ड की मदद से ही कर पाओगे। वर्चुअल डेबिट कार्ड ऑनलाइन खर्चों के लिए है और फिजिकल डेबिट कार्ड इसका ऑफलाइन खर्चों के लिए है। ये एक तरीके से प्रीपेड वॉलेट है जो कि बच्चों को काम में आएगा। पेरेंट्स एक क्लिक में अपने बच्चों को पैसे भेज पाएंगे। जो fyp अकाउंट से fyp अकाउंट पेमेंट जाती है वो बहुत तेजी से जाती है। अभी यहाँ पे यूपीआई का ऑप्शन नहीं आया, मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूं। यहाँ पे एप्लीकेशन के अंदर आप पे के ऑप्शन में जाओगे तो अभी एक fyp अकाउंट से अपने दूसरे fyp अकाउंट में भेज पाओगे। अभी यहाँ पे किसी और बैंक में पैसे नहीं भेज पाओगे। स्कैन टू क्यूआर कोड का ऑप्शन अभी नहीं आया है, वो कमिंग सून है, वो अभी आने वाले दिनों में आएगा। तो अभी किसी भी यूपीआई के थ्रू आप पेमेंट ना भेज पाओगे किसी और बैंक में और ना ही अपने किसी और बैंक में खुद भेज पाओगे। तो ये मैंने क्लियर कर दिया। एनईएफटी, आरटीजीएस, आईएमपीएस, ये तीनों मेथड ये सपोर्ट नहीं करता, fyp एप्लीकेशन सपोर्ट नहीं करती, इसमें है भी नहीं। तो fyp money में जो भी पैसे ऐड करते हो वो या तो डेबिट कार्ड की मदद से होगा या यूपीआई की मदद से होगा। एनईएफटी, आरटीजीएस, आईएमपीएस ये काम में नहीं आएंगे आपको पैसे ऐड करने के लिए भी, और अगर पैसे भेजना भी चाहोगे तो एनईएफटी, आरटीजीएस, आईएमपीएस का ऑप्शन आपको नहीं मिलता, आपको सिर्फ डेबिट कार्ड का ऑप्शन मिलता है। और अभी आप किसी को पैसे भेज भी नहीं पाओगे, सिर्फ उन्हीं को भेज पाओगे जो fyp एप्लीकेशन यूज करते हैं और जो fyp एप्लीकेशन पे हैं, फेलो फाइपर्स को भेज पाओगे, और किसी को आप यहाँ पे अभी पैसे सेंड नहीं कर पाओगे। खर्चा इसमें मैंने करके देख लिया है, पीओएस मशीन में मैंने स्वाइप करके देखा था, चल रहा है फर्स्ट क्लास एकदम। मैं आपको मैसेज भी दिखा दूंगा, मेरे पैसे डिडक्ट हुए हैं, मैंने मशीन में स्वाइप करा था ईजी डे पे, वहां पे फर्स्ट क्लास चल रहा है। और मैंने साथ ही साथ एटीएम में जाके देखा तो एटीएम में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे एटीएम विड्रॉल अभी नहीं हो रहा है और ये फिक्स कर देंगे बहुत जल्दी इशू को।
तो एटीएम विड्रॉल अभी नहीं हो रहा है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के एटीएम में मैं गया था, और भी एटीएम से मैं जाऊंगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अगली वीडियो में मैं लाइव एटीएम विड्रॉल करके दिखाऊंगा, अलग अलग एटीएम से मैं जाएंगे और ये कार्ड ट्राई करेंगे कि इसका एटीएम विड्रॉल हो रहा है या नहीं। पीओएस मशीन में काम करता है, नेटफ्लिक्स पे ट्राई कर रहा था वहां पे भी काम कर रहा है आराम से। और साथ ही साथ मैंने जियो का रिचार्ज करके देखा था, जियो की एप्लीकेशन खोल के वहां पे इस कार्ड का नंबर डाल के, डिटेल्स डाल के, वर्चुअल कार्ड पे जो थे वो डाल के मैंने जियो का रिचार्ज करा, फर्स्ट क्लास जियो का रिचार्ज भी हो रहा है। तो इस कार्ड को यूज करना चाहते हो अपने खर्चा करने में, तो खर्चा करने में कोई दिक्कत नहीं आ रही, पैसे निकालने में प्रॉब्लम आ रही है एटीएम विड्रॉल में। प्रॉब्लम यहाँ पे एटीएम विड्रॉल में आ रही है थोड़ी बहुत। और साथ ही साथ अगर इस एप्लीकेशन के अंदर से कोई भी कोई सा भी आप रिचार्ज करते हो, क्विक रिचार्ज नीचे लिखा हुआ है एप्लीकेशन के आपके स्क्रीन पर आ रहा है, जो इसका होम पेज है वहां पे आप नीचे देखेंगे जियो, वोडाफोन, एयरटेल, इन तीनों के ऑप्शन मिलते हैं क्विक रिचार्ज करने के। तो उस रिचार्ज करने में प्रॉब्लम आ रही है, रिचार्ज हो नहीं रहा। तो ये थोड़ा सा इसमें बग्स हैं अभी एप्लीकेशन में, ये बग्स फिक्स हो जाएंगे आने वाले टाइम में। अभी तो मेरा यही फीडबैक है, इस एप्लीकेशन को और इंप्रूव करिए थोड़ा सा, ताकि इसका एक्सपीरियंस और बेहतर बने। बाकी एप्लीकेशन एकदम ठीक चलता है, रिवॉर्ड्स भी मिलते हैं, कैशबैक भी मिलते हैं, रिचार्ज पे आपको पाँच परसेंट का कैशबैक मिल रहा है, और भी चीज़ों पे आपको फिजिकल डेबिट कार्ड यूज करोगे तो तीन परसेंट का कैशबैक है, वो कैशबैक सब आपको मिल जाता है आपकी fyp एप्लीकेशन के अंदर। अभी भी कोई डाउट्स आपके बचते हैं तो आप कमेंट बॉक्स खुला है, वहां पे जाइए, कमेंट लिखिए कि क्या डाउट आपके आ रहे हैं इस एप्लीकेशन को लेके। थर्ड पार्ट में, इसका तीसरा पार्ट जो आएगा उसमें मैं एटीएम विड्रॉल करके दिखाऊंगा और इस डेबिट कार्ड को यूज करके देखेंगे एटीएम विड्रॉल हो रहा है प्रॉपर या नहीं हो रहा, और मैं आपको उसके बारे में भी क्लियरिफिकेशन दे दूंगा। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए इसी तरीके की और वीडियोस देखने के लिए। आपको कोई भी सवाल या सुझाव होता है तो मेरी Instagram आईडी है, आपकी स्क्रीन पर आ रही है at the rate of it's faraz ahmed, यहाँ पे मुझे फॉलो करिए, डीएम करिए, मैं कोशिश करता हूँ ज्यादा से ज्यादा सबके रिप्लाई करने की। और इसी के साथ मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye, love you all.